नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ संगीता झा। झारखंड विधानसभा चुनाव के पहले चरण के लिए मतदान की तारीख 30 नवंबर नजदीक आ रही है। सूबे के शीर्ष सत्ता के लिए चुनावी बिसात बीत चुकी है। सभी उम्मीदवार चुनावी अखाड़े में उतर चुके हैं। विपक्षी कांग्रेस अन्य दलों के साथ गठबंधन कर भारतीय जनता पार्टी को सशक्त देने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। वहीं हरियाणा के चुनाव नतीजों से सीख लेकर देश की वर्तमान सियासत के चाणक्य Amit Shah भी भाजपा को सत्ता में बनाए रखने के लिए पूरा दमखम लगा रहे हैं। शाह ने शनिवार को दिल्ली में आयोजित आदि महोत्सव के मंच से झारखंड की सियासत साधने की कोशिश करते हुए यह संदेश दिया है कि सूबे के विधानसभा चुनाव में विपक्ष की राह आसान नहीं होगी। पाँच साल तक सफलतापूर्वक सरकार चलाने वाले मुख्यमंत्री रघुवर दास के गैर आदिवासी होने पर सवाल उठते रहे हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा समेत अन्य विरोधी दल आदिवासी बहुल राज्य में गैर आदिवासी मुख्यमंत्री बनाए जाने को लेकर आदिवासी असीमता को उभारने और भाजपा को घेरने की कोशिश करते रहे हैं। Amit Shah ने अब आदिवासियों को भाजपा के साथ जोड़े रखने के लिए बिरसा मुंडा कार्ड चल दिया है। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और गृह मंत्री Amit Shah ने दिल्ली में आयोजित आदि महोत्सव को संबोधित करते हुए कहा कि आजादी का पहला युद्ध आदिवासियों ने लड़ा था, लेकिन इसे इतिहास में जगह नहीं मिली। शाह ने आदिवासियों के लिए मोदी सरकार की ओर से कराए गए कार्यों का जिक्र किया और कहा कि मोदी सरकार ने स्वतंत्रता संग्राम में आदिवासियों के योगदान को पहचानने और इसके बारे में आने वाली पीढ़ियों को शिक्षित करने के लिए संग्रहालयों की स्थापना की है। शाह के इस बयान को गैर आदिवासी मुख्यमंत्री के मुद्दे को धार देकर भाजपा को बैकफुट पर लाने की दिशा में विपक्षी दलों की रणनीति के काट के तौर पर देखा जा रहा है। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री रघुवर दास गैर आदिवासी समुदाय से आते हैं। विपक्षी दल इस मुद्दे को लगातार उछालते रहे हैं। शाह ने भी आदिवासियों के बीच भगवान का दर्जा रखने वाले बिरसा मुंडा का जिक्र कर न सिर्फ एक नई बहस की शुरुआत कर दी, बल्कि विपक्ष को भी अपनी रणनीति को लेकर एक बार फिर से सोचने पर मजबूर कर दिया है। इस खबर में इतना ही। अगर आपको हमारी ये खबर पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, लाइक और सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें ताकि हमारी खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे। धन्यवाद।